आप भी सोच रहे होंगे भाई साहब जो Deadpool 3 मूवी आ रही है, मतलब Deadpool and Wolverine movie आ रही है, उसके अंदर बहुत सारे बड़े बड़े हॉलीवुड के सेलिब्रिटीज है, तो उनकी कितनी ज्यादा सैलरी और कितने वो लोग चार्ज किए होंगे इस मूवी के लिए। तो भाई साहब इस वीडियो के अंदर मैं 8 Top Highest Paid भाई साहब एक्टर के बारे में बताने वाला हूं जो इस मूवी के अंदर काम करता है। और भाई जो लास्ट का भाई साहब नंबर 1 और 2 पे ना भाई, उसका आप अगर सुन लोगे ना भाई कि कितना वो सैलरी चार्ज करते हैं, तो उसके बाद से आप सोचोगे भाई साहब बॉलीवुड में तो इतनी बड़ी मूवी उतने बजट में मतलब 4-5 मूवी आ जाएगी, सच बता रहा हूँ। तो नंबर 8 पे आते हैं भाई साहब मैथ्यू मैकफैडन। अब देखो इनका जो रोल है ना, मतलब इस मूवी के अंदर नाम है ना पैराडॉक्स। अगर आप लोगों ने ट्रेलर में देखा होगा तो एक जगह दिखाया गया कि टीवीए के जो एजेंट रहते हैं ना, जो कि डेडपूल को यहाँ पर कुछ समझाते, तो उनकी जो सैलरी है ना इस मूवी के अंदर वो है 3 लाख डॉलर। अब देखो 3 लाख डॉलर जो कि इंडियन करेंसी में अगर तुम कन्वर्ट करो भाई साहब तो होते हैं 2 करोड़ 40 लाख रुपए केवल और केवल एक मूवी के अंदर उन्होंने इतना पैसा चार्ज किया। I think so कि देखो इस मूवी के अंदर ये उतने बड़े सेलिब्रिटी ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी 2.5 करोड़ रुपए इनका समझो भाई साहब इस मूवी के अंदर फीस है। नंबर 7 पे जो आते हैं भाई साहब वो मेरे तो फेवरेट है भाई साहब करण सोनी एज अ Dopinder. अब देखो Dopinder आपको याद होगा कि पार्ट 1 के अंदर जो टैक्सी ड्राइवर दिखाया गया था वो है भाई साहब, और जो पार्ट 2 के अंदर भी दिखाया गया था Dopinder जी वो है। तो उनकी अगर हम लोग सैलरी की बात करें तो भाई साहब उन्होंने इस मूवी के लिए चार्ज किया भाई साहब 4 लाख डॉलर रुपए, जो कि अगर इंडियन करेंसी में हम लोग ट्रांसफर करें तो 3 करोड़ 28 लाख रुपए के आसपास होती है। अब देखो भाई साहब सोचो एक टैक्सी ड्राइवर का जो रोल करा भाई वो बंदा काफी अच्छी एक्टिंग करता, लेकिन उसको पार्ट 1 और पार्ट 2 के अंदर उतना ज्यादा चांस नहीं मिला था। अब देखो 3 के अंदर भी उसको थोड़ा बहुत दिखाया जाएगा, लेकिन भाई साहब समझ रहे हो तुम तीन साढ़े तीन करोड़ के आसपास इस बंदे को मिल रहा है इतना, तो भाई साहब अपने इंडिया में भाई मेन हीरो को जल्दी नहीं मिलता है। नंबर 6 पर जो आते हैं उसका नाम है भाई साहब लेस्ली योगम्स। अगर नाम लेने में कुछ गलती हो रही हो तो सॉरी भाई। अब देखो लेस्ली योगम्स कौन है आपको याद होगा भाई, पार्ट 1 के अंदर आपको एक बुढ़िया दिखाई गई थी भाई साहब जो चश्मा पहनती है और जो डेडपूल की खास रहती है। अब देखो रिलेशन में को नहीं पता, लेकिन डेडपूल एज आंटी रहती है उसको हर कुछ बताती है। और भाई पार्ट 1 और 2 के अंदर जिस तरीके से उस बुढ़िया ने एक्टिंग की थी ना भाई साहब, माइंड ब्लोइंग एक्टिंग की थी, सच बता रहा हूं। अब उनकी अगर सैलरी और फीस के बारे में बात करते हैं, उन्होंने इस मूवी के लिए मतलब Deadpool 3 के लिए 3.5 लाख डॉलर रुपए चार्ज किए, जो कि इंडियन करेंसी में होते हैं 2 करोड़ 87 लाख रुपए। भाई साहब समझ लो भाई एक छोटा छोटा जो कास्ट और कैरेक्टर वो लोग इतने ज्यादा पैसा चार्ज कर रहे हैं। नंबर 5 पे जो आते हैं उनका नाम है रॉब डैनली। अब देखो नाम थोड़ा गलत हो रहा होगा तो भाई माफ कर देना, रॉब इनका फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम डैनली होगा। उसके बाद इनका जो रोल है ना इस मूवी के अंदर मतलब पार्ट 2 के अंदर आपने देखा था एज अ पीटर। अब आप सोचोगे भाई साहब ये कौन है पीटर, तो याद होगा कि जब डेडपूल अपनी छोटी सी एक्स फोर्स वाली आर्मी बना रहा था तो उसमें एक बंदा आया था जो पैरासूट से उतरता जिसको कुछ नहीं आता था, ठीक है, तो उसका नाम था उस मूवी के अंदर पीटर। और उस बंदे ने भाई साहब 6 लाख डॉलर चार्ज किए, जो कि इंडियन मनी होती है ना 4 करोड़ 92 लाख रुपए। भाई साहब समझ रहे हो भाई 6 लाख डॉलर, 4 करोड़, मतलब तकरीबन तकरीबन 5 करोड़ रुपए छोटे छोटे से रोल्स के लिए। उसके बाद 4 नंबर पे जो आती है उनका नाम है मोरीना। अब देखो मोरीना भाई साहब तुमको समझ में नहीं आएगा भाई साहब, अगर मैं बोलूं डेडपुल की गर्लफ्रेंड Vanessa, भाई मतलब समझो डेडपुल 1 और 2 की भाई जो लेडी एक्ट्रेस है ना, लीडिंग एक्टर फीमेल में, वो भाई ये लड़की है। अब इसने अगर मैं बोलूं कि चार्ज कितना किया Deadpool 3 के लिए, तो टोटल और टोटल किया 8 लाख डॉलर रुपए, जो कि इंडियन मनी में भाई साहब होते हैं 6 करोड़ छप्पन लाख रुपए होते हैं। समझ रहे हो तुम भाई साहब। देखो इस लड़की ने काफी अच्छी एक्टिंग की थी पार्ट 1 के अंदर और पार्ट 2 के अंदर, और I think so अगर ये लड़की नहीं रहती भाई साहब तो मूवी नहीं बनती, क्योंकि पार्ट 1 के अंदर भी भाई साहब डेडपुल ने उस लड़की के लिए भाई साहब पूरा मिशन किया, पार्ट 2 के अंदर भी भाई साहब उसके लिए मिशन किया, पार्ट 3 के अंदर देखने में आएगा कि भाई ये डेडपुल क्या इस अपनी गर्लफ्रेंड के लिए कोई मिशन करता है, मतलब मल्टीवर्स में जाता है या कुछ और फंडा है। उसके बाद से 3 नंबर पे जो आती है उनका नाम है इम्मा कोरिन। अब देखो इस मूवी की हो सकती है ये विलन है, क्योंकि ट्रेलर में हम लोग को दिखाया गया जैसे कैसेंड्रा नोवा जो बोलकर है, जो लड़की के बाल नहीं और, और हर जगह उसको एज अ विलन टाइप दिखाया जाता है, तो हो सकता है इस मूवी की वो भाई मेन विलन हो सकती है। अब उसकी अगर हम लोग सैलरी के बारे में बात करें तो 5.5 लाख डॉलर उसने इस मूवी के लिए चार्ज किया, जो कि इंडियन मनी होती है 4 करोड़ इक्यावन लाख रुपए। अब देखो ट्रेलर में तो देख के लगा कि भाई साहब उसको अच्छा खासा रोल दिया जाएगा, और जो बंदी जिस तरीके से एक्टिंग कर रही है, जो मूवमेंट कर रही है भाई साहब, वो विलन वाला लग रहा है। भाई main villain I think so अभी तक तो ये अगर मार्वल वालों ने कुछ छुपा के रखा है हमसे तो भाई वो तो मूवी में पता चलेगा कल देखने के बाद। तो नंबर 2 पे जो आते हैं भाई साहब इंसान, उनका नाम है जैकमैन भाई साहब एज अ वुल्वरीन बोल दो, उसके बाद से लोगन बोल दो, भाई ये बंदा जो एक्टिंग करता है ना भाई माइंड ब्लोइंग एक्टिंग करता है। इसकी एक्टिंग का भाई मैं बहुत बड़ा फैन हूँ। अगर इसके बारे में बात करें, इसके सैलरी के बारे में, तो आप गेस करो भाई साहब 10 करोड़, 20 करोड़, 30 करोड़, 40 करोड़, 50 करोड़, 60 करोड़, नहीं भाई साहब इसकी टोटल जो सैलरी है ना इस मूवी के लिए वो 20 मिलियन डॉलर है, जो कि इंडियन मनी में होती है भाई साहब एक सौ सड़सठ करोड़ बयालीस लाख तीस हजार रुपए। सोच रहे हो भाई साहब एक सौ सड़सठ करोड़ बयालीस लाख, इतनी में भाई साहब कितनी इंडियन मूवी बन जाएगी। और भाई साहब क्या ही बताऊं, मतलब कितनी कितनी बड़ी मूवी का भाई साहब इतना बॉक्स ऑफिस कलेक्शन भी नहीं होता जितना भाई साहब भाई साहब चार्ज कर रहे हैं। तो गाइस फाइनली यहाँ पर एक नंबर पे भाई साहब अपने डेडपुल भाई है रियान रेनॉल्ड्स भाई, डेडपुल और वेड विलियमसन भी इनको बोल सकते हैं। इनकी जो फीस अगर हम लोग बात करें भाई साहब तो गेस भी नहीं कर सकते भाई इनकी कितनी फीस होगी। भाई इनकी टोटल फीस है भाई साहब 30 मिलियन डॉलर। अगर इसको कन्वर्ट करें इंडिया रुपी में तो होते हैं भाई साहब दो सौ इक्यावन करोड़ तेरह लाख इक्यावन हजार रुपए। समझ लो भाई, देखो ये बंदा इतना पैसा डिजर्व भी करता है, समझ लो इतना पैसा डिजर्व भी करता है, जिस तरीके से ये एक्टिंग करता है, जिस तरीके से हम लोग को इंटरटेन करता है ना भाई, ये बंदा सच में डिजर्व करता है इतना ज्यादा पैसा। तो आपका क्या राय है कमेंट में जरूर बताना। चलो आज के वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक।